आउज बिल्लाहि मने शेताय रजीम बिस्मिल्लाहिरोमाय रहीम असलाम अलेकुम डियर स्टुडेंट्स क्लास 6 सब्जेक्ट जियोग्राफिया डेटेट 24 ऑफ जूम 2020 टॉपिक मोशन जार्द अरक क्वेस्टन नमर वन इसका आज हम पॉट ए डिसकस करने जा रहे हैं छोलच पाते स्टुडेंट्स य कि प्रया उस्वाल्च स्ट झीक्ट्स एंट्स जास्व क्वर्छ्च, दुटास्व प्य।का रहे खेट जियोग्राफंट्स, टॉल्च झीति का श्य।का झालिर्ट्स पाते स्ट।क्ट्स小ण क्पीटर्ट्स ज्यूच on 21st March and 23rd September respectively. These two days are known as EcoNexus because the days and nights of the equal duration throughout the world. It is neither very cold nor very hot all over the world. It is autumn on 23rd September in the Northern Hemosafir and Sipring in the Southern Hemosafir. What is an EcoNexus? Now we will discuss what is an EcoNexus. EcoNexus. Parts of the year when the days and the nights are of equal length. These are the times of moderate temperature. The rays of the sun fall vertically on the equator. The rays of the sun fall vertically on the equator. In this phase, the sun crosses the equator to move in the Northern and Southern Hemosafir on 21st March and 23rd September respectively. This μεtle仁 Is call As the Earth of the Sun May Hierarchy, As the name of the sun, ये दो दिन एकोनेक्स के नाम से मशूर हैं क्योंकि दुनिया बर में दिन और रहार बराबर दो रहने के हैं इस नाइजर वेरी कूल नर वेरी होट अल ओवर द वर्ल दबानशी ज्यादा सरत मुष्य ज्यादा घरम दुनिया से दुनिया समस्य पूरी दुनिया में न तो बहुत सर्दी और नहीं बहुत गर्मी होती हैं इस नहीं पिस अोनिया सम उ वेड़र चुछू समर जू दू कसे इस अम्ह projets पूरू चाहिए चाहिं श्वाणिय का चुक्षान हे इसयान की गड्म भां सीच रू अन्य॥ैंघ्ड unless हुआ श्वynिया पंप्र आर्डंणमिय होट सब्सक्राइब को मुश्मिक खजा है थैंक यू